कि देखिए आज मुंबई में अन्तिम दिन भारत जुरू यात्रा का रहा है और सबसे पहले हम राहूल गांधी जी को दिल से धनिवाद देते हैं कि पूरे देश में नोने यात्रा किया चाहे कश्मीर से कन्या कुमारी हो या पश्मी राज्यों से लेकर के हमारे नौर्टी स्टेट से लेकर के हर जगर राहूल जी ने यात्रा की है और एक पैगांब एक शदेश देने का काम किया है जो की आज के दोर में बहुत ही जरूरी है प्रसांगिक है आज एक तरफ जहां नफरत फैलाया जा रहा है जहां टक्रार की बात की जा रही है जहां प्रॉपगेंडा किया जा रहा है जहां देश के सन्वधानिक संस्थानों को हाईजैक किया जा रहा है अस्थाई सरकारों को चुनुईवी सरकारों को वहां आदर ने राहूल गांदी जी ने सभी लोगों को जोडने के लिए देश के लोग तंत्र को बचाने के लिए देश के सन्वधान को बचाने के लिए अमन छैन भाइचारा कायम करने के लिए नवरत को हराने के लिए इनोंने जो भारत जोरो यात्रा किया है इसके लिए हम दिल से धनिवाद इनको देना चाहते हैं कौंग्रेस पार्टी को देना चाहते है और यहां बैठे हुए सभी महागडबंदन और इंडिया अलाइंस के जो भी हमारे नेता हैं उनको भी हम धन्यवाद देते हैं कि इस दौर में जहां पूरी ताकते लगाई गई हो ड़ाया जारा हो लोगों को लालच दिया जारा हो लेकिन हम सब लोग मिल करके इस देश के सन्विधान और लोकतंत्र भाईचारा और जो इस देश की खूपसूरिती डाइवर्चिटी है उसको बचाने के लिए एक जुठूए हैं कोई मोदी जी को हराने के लिए नहीं उस सोच को हराने के लिए जो देश को बाटना चाहती है उसके लिए हम लोग एक हुए हमारी लड़ाई वेक्तिगत मोदी जी से हमिच्छा जी से नहीं है हम लोग तो हमेशा से उन विचार भारा के लोगों से लड़ाई लड़ने का काम किये हैं जिनोंने हमेशा से जिनका आज़ादी में कोई योगदान न रहा हो जो तिरंगा ना फेडाए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बड़े देश भक्त है अरे मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर अपना दुश्मन है तो बेरोजगारी है बहंगाई है आज गरीबी है वो सबसे बड़ा दुश्मन है आज मुद्दे की बात नहीं होती मोदी जी समुदर के अंदर चले जाएंगे कार्पिट भिछा करके बैठ जाएंगे उसकी चर्चा होती है लेकिन किसान भाईयों का हाई दुगुना का वादा किया था जब हम लोग सवाल पूछते हैं राहुल जी सवाल पूछते हैं क्या हुआ दो करोर रोजगार का क्या यह गोदी मीडिया और भाजपा के कुछ लोग एनरजी ड्रिंक पी करके हम लोगों को गाली देने का काम करते हैं और पट्टा की जो रैली हुई दस लाग से भी जादा लोग आए पट्टा में जन विश्वास रैली हम लोगों ने किया और आज का जो जन सहलाब दे करके मीडिया के लोग और भाजपा के लोग एनरजी ड्रिंक पीना पड़ेगा अरे दरने वाले लोग नहीं है यहां हम लोग लड़ने वाले हैं अपने लिए नहीं आपके लिए लड़ने आए हैं आपके लड़ाई लड़नी है इसलिए हम यह पैगाम लेकर क्या हैं लालू ज का डॉक्टर के सला पे ज़्यादा घूम्डे से मना किया गया है लेकिन लालु जी अभी भी तैयार है मोदी जी का दवाई करने के लिए उनको कितना भी सताया जाए डराया जाए उनका बाल पग्या इंसे लड़ते लड़ते लेकिन वह डरे नहीं जुके नहीं आज माराष्ट्र में खास और पर बंबई में प्राहुल जी ने निमंत्रन दिया और हम लोग यहां आए हैं और यहां बिहार की लोग भी काफी बड़ी तादाद में बसते हैं हम रहुआ लोग इनके भी कहतनी बाच के रही आई भाजपा के लोग से इन लोग गोबर को भी हलुआ दे करके पडोज देता है इतना जूट बोलते हैं हम तो पहले भी कई बार के हैं मोदी जी प्रधानमत्री है ठीक है लेकिन साथी साथ वो जूट बोलने के फैक्टरी भी है मोदी जी जूट बोलने के मैंडिफैक्टरर भी है होलसेलर भी है और डिस्ट्रिब्यूटर भी है यह उनका काम है हम लोग सचे लोग हैं और सचे लोगों को कितना भी डराओगे डरते नहीं साच को आज क्या उसलिए हम लोग लड़ेंगे इनके गीदर भबकी से हम लोग ड़नने वाले हैं, आप बता हम लोग ड़णोगे, लड़ाई लड़ोगे की नहीं लड़ोगे, साथ दीजेगा न सबका, हम तो कहना चाहते हैं, राहुल गांदी जी जो यातरा कियें, ये भो सकता है, पहला चरण हो, लेकिन यातरा, तो हमेशा हम लोगों को कड़ना पड़ इन लोगों ने इतना नफरत फळाई इस के लहाया है आपने इतना भैध भव करा तृट रा दिया है कि आझ सोचना पड़ेगा इस भैध भव और नफरत को मिताने में कितने साल लगें गे इसके लिए हमको हमेशा सब सब लोılोगों के बीच जनता के बीच रहा ओगा और जो प्यार का और जो आप कहते हैं जो ढूकान खोला है मोहबत की दुकान इसको बंद मत कीजेगा कभी हमेशा आगे जंडा बुलंद केने का काम कीजेगा आज यहां शरद आपको पता है ओपरेशन लोटेस हो रहा था या विधायकों को खरीदा जा रहा था दराया जा रहा था या एक बात बता देते हैं आज महराश्चा सरकार में जितने लोग बैठे हैं कोई लीडर नहीं है सब डीलर है शरच जी के नाम पे नाम पे वोट लेगे भाजपा से ड विःगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे सिफ सेमा उद्दभ जी के नाम पे वोट लेंगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे यह यह लोग कीवल डीलिंग करते हैं इसलिए वहाँ कोई भी लीडर नहीं सब डीलर बैठा हुआ है और जो डरे डरे लोग गये अच्छा चलेगे उससे कोई फड़क पढ़ने वाला नहीं है हमको कितरा भी मिटाने का कोशिश करोगे फिर से हम कारवा बनाने का होसला रखते हैं उसलिए हम सब लोग यही आए क्योंकि जंता आप सब लोग हमारे मालिक हैं और आप लोगों का शिर्वाद मिलता रहना चाहिए अरे म भर शा만 निकली मिली इए मम ले घडमें तो कमसे कम विधायक को लेगे और दो हमारे चाचा को हीख कर लिया ह। कि बड़ा सुनते हैं मोदी जी भार बार कहते हैं बार बार कहते हैं कि मोदी जी की गारेंटी जो है सबसे मजबूत वाली गारेंटी है हम मोदी जी को चैलेंज करते रहें मोदी जी सबसे पहले बाद में जो गारेंटी देना देना लेकिन अगर मेरा चाचा का गारेंटी दे चाचा जी गए तो गए हमारी शुब कामना है बड़े है अभी वावाख है लेकिन आहां वहां जो आवाम का पाकत मिल रहा है राहुल जी आये थे सब लोग आये थे जो प्यार मिल रहा है वो हम इतना आप लोगों को कह सकते हैं कि बिहार में भाजपा जो भी सोस्तियों लेवाले कुछ भी दिखाते हों गोदी मीडिया के लोग लेकिन बिहार में इस बाट शौकाने वाला रिजर्ट हमला करके देने का काम करेंगे और आप लोगों को भी कहेंगे कि एक जूठ हो जाएए एक जूठ हो करके लड़ाई लड़ीगे ये मोदी जी क्या बोलते हैं ह्लोग और मोदीज्यू को चैलेंग करके बोलते हैं 17 महिने कीवल DIP T.C.M. उम भीहार के रहे 5 लाइख लोगो को सबकारी नौकरी दिया मोधी जी अपने दस साल में भी 5 लाइख क्या कितना नौकरी दिया यह बता नहीं सकते क्लेंज देते हैं वेकितना सबकानी नौकरी कि आप सब लोग जानते हैं कॉंट्राक्ट पे साड़ा चीज कर दिया गया है तो इसलिए आप सब लोगों का प्यार मिलता रहे जाधा सबे हम नहीं लेंगे सभी गन्मान देक्टियों को हमारे अभिवाबक नेताओं को आप लोगों को संदेश देना है वो अपनी बात को आ एक डाना लगाईएगा हम बोलेंगे भाट पाबगाओ आप सब बोलना देश पचाओ भाट पाबगाओ भाट पाबगाओ पहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद जै महाराष्ट्रा